अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप कुवैत में रहते हो और कुवैत के अहम तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्कोप का पूरा देखिए। चैनल पर नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा फ्री में दोस्तों मिलती रहे। तो साथियों, आज की वीडियो में सबसे पहली जो दोस्तों मैं बात बताने वाला हूँ, भाइयों आज मैं कुछ भाइयों का सवालों का मैं उठाया हूँ, क्योंकि बहुत सारे भाई लोग मुझे कमेंट में हमेशा पूछते हैं, कुछ सवालों का जवाब मैं देने वाला हूँ। तो जो भी लोग आप लोग कुवैत में रहते हो, कुवैत जाने वाले हो, तो बहुत ही अहम जानकारी आपको दूंगा। हो सकता है आप लोगों का सवाल को मैं जवाब भी इस वीडियो में दे दूं, तो वीडियो ज़रूर देखिएगा ताकि आपको पूरी मुकम्मल कुवैत के बारे में मालूम चल सके। तो सबसे पहले एक भाई का सवाल है, जिस भाई का नाम है ईसा सरदार। भाई पूछते हैं, भाई छूट कब आएगी इलीगल के लिए, बस ये बता दो। तो भाई आप लोग को मैं बता दूं कि जो छूट जो इलीगल लोगों के लिए आया था वो लगभग कुछ महीने पहले आ चुका था। लॉकडाउन के टाइम में ही दोस्तों ये लगभग वहाँ पे छूट वगैरह जो है वो दी जा रही थी, फ़्लाइट तक वहाँ पे लोगों को दिया जा रहा था और भी बहुत सारे सुविधाएं दी जा रही थी। उसके बावजूद भी जो आप लोग जो हैं वहाँ पे नहीं जा रहे थे। पर भाई मैं आपको बता दूँ, अभी इलीगल के लिए कोई भी छूट का अनाउंसमेंट गवर्नमेंट की तरफ से ऑफिशियली नहीं किया गया है। यदि आप कहीं से भी आपको पता चल रहा है कि इलीगल लोगों के लिए छूट दिया जा रहा है, तो दोस्तों ये खबर पक्की सच पक्की नहीं है, क्योंकि हुकूमत की तरफ से जब तक कोई खबर नहीं आता है तब तक दोस्तों उस सच को आप नहीं मान सकते हो। तो फिलहाल अभी कतर सॉरी कुवैत में अभी कोई भी ऐसी खबर नहीं है कि छूट कब तक आएगी। पर ये एक दोस्तों उम्मीद जताई जा रही कि रमज़ान के बाद हो सकता है एक और वहाँ पे छूट का अनाउंसमेंट किया जा सकता है। पर दोस्तों एक उम्मीद जताई जा रही है कि मैं कंफर्म अभी भी नहीं बोल रहा हूँ। अगले भाई के सवाल की ओर चलते हैं। भाई का नाम है भाई का नाम है कोसखलको निर्मल। तो भाई पूछते हैं, मैं सर आपसे पूछ था पूछा था कि मैं भाग के काम करता था कुवैत में और मैं अभी वापस अपने घर में हूँ, कुवैत कितने साल के बाद आ सकता हूँ, प्लीज़ रिप्लाई टू मी, आपसे तीन चार बार मैं पूछ चुका हूँ। तो भाई उसके लिए मैं आपसे माफ़ी मांगता हूँ, क्योंकि हो सकता है भाई मैं आपका कमेंट को नहीं देखा हूँ। पर भाई सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, यदि आप कुवैत में इलीगल तरीके से काम कर रहे थे या फिर इलीगल तरीके से काम करके यदि अपने आप मुल्क आ गए थे, किसी भी देश के आप ताल्लुकात रखते हो, यदि आप खुद से आ गए थे छूट के दौरान, तो आपको आप दोस्तों नया वीज़ा निकाल के भाई आप निकाल कर आ सकते हो। पर यदि आप इलीगल तरीके से काम कर रहे थे, यदि मिनिस्ट्री की तरफ से आपको पकड़ा गया था, गिरफ्तार किया गया था और यदि आपको डिपोर्ट कर दिया गया था या फिर ब्लैकलिस्टेड कर दिया गया था, तो फिर आना थोड़ा आपको मुश्किल हो सकता है। ब्लैकलिस्टेड कर दिया गया होगा फिर तो बिल्कुल आप नहीं आ पाओगे। पर डिपोर्ट यदि आपको किया होगा तो आपके दोस्तों पासपोर्ट वगैरह में आपका लिखा होगा कि कितने साल के लिए दोस्तों वहाँ पे कुवैत से आपको डिपोर्ट किया जा रहा है, या फिर कोई आपके पास मतलब कोई स्लिप वगैरह होगा वो उसमें लिखा हुआ होगा। तो इसमें दो वजहें हो सकती है। यदि आप खूब यदि खुद से आप लीगल तरीके से यदि आप काम आपको जब छूट मिला होगा तब यदि आप छोड़ के आप कुवैत छोड़ के आ गए थे तो आप अब नया वीज़ा निकलवा के जा सकते हो। पर यदि कोई आपको मिनिस्ट्री की तरफ से गिरफ्तार किया गया था तो फिर आपको दिक्कतें हो सकती हैं, जाने के लिए काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें होंगी, क्योंकि जो लोगों को वहाँ पे ब्लैकलिस्टेड या डिपोर्ट किया जाता है फिर उन लोगों को बहुत ही कम उम्मीद होती है कि दोबारा कुवैत में आने को मिलेगा।
अगले भाई के सवाल को चलते हैं। भाई का नाम है मोहम्मद आसिफ। भाई पूछते हैं, जो लोग 2020 के रिलीज़ में कुवैत से गए थे वो लोग वापस कब आ सकते हैं? तो भाई रिलीज़ का मतलब हो सकता है आपका सवाल ये होगा कि कुवैत में छूट के दौरान कौन गए थे। तो यदि 2020 में आपको छूट के दौरान यदि आपसे आप लोग कुवैत से आए थे वापस, यदि ये ये हुकूमत की तरफ से सारी चीज़ें दी गई थी छूट वगैरह, तो आप कभी भी नया वीज़ा निकलवा कर आ सकते हो, जैसा कि मैंने आपको थोड़ा देर पहले ये बात बताया। पर यदि आप इलीगल तरीके से पकड़े गए हो और डिपोर्ट किए गए हो या फिर ब्लैकलिस्टेड किए गए हो तो फिर मैं आप फिर आप नहीं आ सकते हो, थोड़ा आपको दिक्कत वगैरह होगा। तो ये कुछ खबरें थी, कुछ जानकारियाँ थी, कुछ अपडेट्स थी जो कि कुवैत से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो पे। जय हिंद, अल्लाह हाफिज़ एंड।